ये देखिएगा इस नए तरीके से मटर के पराठे, ना बेलने का झंझट है, ना डो लगाने का झंझट है, बहुत ही आसान से और बहुत मुलायम है। ये देख सकते हैं आप कितने मुलायम पराठे हैं और बहुत टेस्टी। तो चलिए देखते हैं कि ये हमने कैसे बनाए हैं इतने टेस्टी, इतने यम्मी पराठे। तो ये देख सकते हैं गाइस, ये हमने ले रखा है मटर, एक एक कटोरी मटर, और ये हमने ले रखे हैं जो धान के फूले आते हैं, ठीक है। इसकी जगह पर अगर ये ना हो तो आप पोहा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इससे थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाता है पराठा हमारा। तो चलिए देखते हैं कि अब क्या करना है हमें इससे। ये देखिए, पहले हम ग्राइंड करेंगे मटर, तो हमने मटर ग्राइंड कर ली है। अब इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मिर्च, क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं नाश्ता, तो इस और एक प्याज काट कर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए गाइस, ग्राइंड हो चुका है। अगर ग्राइंड होने में थोड़ा सा दिक्कत हो तो थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं। ये देखिए गाइस, इसमें हमने अपने डाल लिए हैं जो धान के जो फूले थे वो, इसके हम धान जो होते हैं इनको हम निकाल देंगे, ठीक है। और इसकी जगह पर आप पोहा लेना चाहते हैं तो आप पोहा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जिस तरह से हम इसे डालेंगे पीस के ग्राइंड करके, उसी तरह से आप पोहा भी पीस सकते हैं। ये देखिएगा जिस हिसाब से ये हमने ले लिया है अपना चूरा, जो उसी का फूले का चूरा बनाया था वो, और ये थोड़ा सा पानी उसी जार में ले लिया है जिस जार में हमने मटर पीसी थी। अब इसका हम एक घोल बना लेंगे अच्छा सा मिक्स करके। ये देखिए, ये देखिए गाइस हमारा घोल बन चुका है। तो इसको हम दो मिनट के लिए रेस्ट पर अब हम रख देंगे इसको ढक करके। ये देखिए गाइस, रेस्ट कर दिया, रेस्ट करा चुके हैं इसको दस मिनट। तो अब हम इसमें कुछ फ्लेवरफुल मसाले ऐड करेंगे। ये हमने डाली अजवाइन, क्योंकि अजवाइन इस समय गर्म होती है तो हमारे पेट के लिए भी फ़ायदा करती है, तो इसको मसल कर डालना है। ये हम डाल रहे हैं दो चुटकी हींग। अब डालेंगे कलर के लिए हल्दी पाउडर। आप चाहे तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, मगर गर ठंडियाँ हैं तो सब डाल सकते हैं मसाले। ये धनिया पाउडर, बस इतने ही बेसिक मसाले हम ऐड करेंगे इसमें। ये देखिए गाइस, अब इसे हम मिलाएंगे। इसमें डाल रहे हैं स्वाद के अनुसार चाट मसाला और नमक स्वाद के अनुसार, और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे।
ये देखिएगा, अब इस समय ठंडियों में मटर काफ़ी आती है तो मटर की तरह तरह से नाश्ते बनाकर खाए जा सकते हैं। आप इसमें आटा भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसमें, अब हम इसमें ऐड करेंगे दो स्पून के करीब मैदा या फिर अपने बाइंडिंग के लिए मैदा, जितना जिस हिसाब से हमारा हो पाएगा उस हिसाब से। तो हमने दो स्पून के करीब मैदा इसमें डाला हुआ है पहले। आप मैदे की जगह पर आटा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत अच्छा बनता है इससे नाश्ता और सुबह बहुत जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए दो स्पून हमने मैदा डाला था, हमारा इसकी कंसिस्टेंसी सही है तो हम बस ऐसे ही पेस्ट बना कर रखेंगे। पानी और मैदे को अपने हिसाब से ऐड करें। चलिए गाइस, अब हमने तवे पर लगा दिया है ऑयल, तो अब इस पर हम बनाएंगे। ये देखिए गाइस, अब इस पर हम डालेंगे बैटर और इसको हम गोल गोल अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। गाइस का ये नाश्ता बहुत जल्दी बनता है और बहुत टेस्टी, बहुत मुलायम बनता है, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये देखिए गाइस, सिक चुका है, तो इसको धीरे धीरे से हम निकालेंगे, थोड़ा सा ऑयल डाल के और इसे ढक कर पकाएंगे। ये देखिए गाइस, सिक चुका है हमारा, तो इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और ये देखिए आराम से निकाल कर इसे पलट देंगे। तो ये काफ़ी हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए गाइस, हमारा अच्छे से बन के बन रहा है और अब इसे हम निकालते हैं। पहले उलट पलट के अच्छे से इसकी फ्लेम जो होगी बिल्कुल धीमी फ्लेम पर हम रखकर इसे सेकेंगे, जिससे कि ये हमारा अंदर तक पक जाए और कच्चा बिल्कुल ना रहे। बच्चों को ये नाश्ता हमारे यहाँ बहुत पसंद है। हमसे अक्सर यही बच्चे बोलते हैं, मम्मा पराठा बनाइए मटर का, तो ये काफ़ी अच्छा होता है। इसमें मटर का स्वाद ज़्यादा आता है। ये देखिए निकाल कर हमने रख दिया है। इसका कलर और टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना अच्छा और कितना यम्मी लग रहा है देखते ही। तो उसी तरह से हम फिर से ऑयल लगाएंगे और हम इस पर फिर से उसी तरह से इसको फैलाएंगे और अच्छे से सेक लेंगे।
ये देखिएगा, इसको भी हम अच्छे से फैला देंगे सब तरफ़ से, बिल्कुल गोल करते हुए। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमारा अच्छे से सीख गया है और कलर टेक्सचर आप देख ही सकते हैं कि कितना प्यारा देखते ही मुँह में पानी आ रहा है। और इसे भी हम निकाल कर रख लेंगे प्लेट पर। आप चाहें तो आप टिश्यू पेपर पर भी निकाल के रख सकते हैं। तो गाइस, इसी तरह से हम सारे के सारे बना लेंगे। तो ये देखिए गाइस, हमारे बन के तैयार हैं मटर के पराठे। इसे चीला भी बोला जा सकता है। तो ये हमने बनाए, ये हमने सर्व किया है चटनी के साथ। और देख सकते हैं आप, टेस्टी तो इतने हैं और इतना मुलायम है कि कोई भी इसे खाएगा तो एकदम खाता रह जाएगा। गाइस, हमारी अगर ये रेसिपी पसंद आई हो आपको तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा, कमेंट अपने ज़रूर शेयर करिएगा और प्लीज़ हमारी रेसिपी पूरी देखें, फॉलो करें, पहले घर में बनाएं फिर बताएँ कि कैसी बनी। तो लाइक सब्सक्राइब।